नमस्य दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में दोस्तों मेरे दो महिने के व्रत चल रहे हैं सावन गे तो मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करना हूँ कि मैं डेली की पूजा कैसे करती हूँ क्या क्या मैं डेली पूजा में करती हूँ दीरगायू और अच्छे स्वास्त का वरदान मिलता है और अगर हम जल में लाल मिर्ची के 21 दानें डालकर सुर्देता को अरपित करें तो उससे हमें कर्च से मुक्ति मिलती है मैंने आंख्डे के पेड में जल जड़ाया है कहा जाता है कि आंख्डे के पेड में भी महादेव का वास होता है साथी साथ हमारे घर के पास में लगा हुआ है शमी व्रक्ष तो अभी मैं शमी व्रक्ष में जल अतित कर रहे हूँ शमी का व्रक्ष शिव जी को अतिप्रिय है और इससे माना जाता है कि शमी व्रक्ष में भी शिव जी का वास होता है इसके बाद मैं जाती हूँ शिवाले में हमारे घर के पास एक दूसरा मंदिर है जहां मैं जाती हूँ बट मैंने प्रदीत मिश्रा जी की रीद देखी थी एक उन्होंने कहा है कि शिव जी के उपर जल अर्पित करने के बाद उसमें से थोड़ा से बचा हुआ जल अकिट करें तो इससे हमारे घर में सुकस अमद्रधी आती है, तीन महीने में हमारे घर की काय पलट हो जाती है तो मैंने सोचा कि शिव जी को जल जढाने तो मैं जाती ही हूँ लेकिन अब मैं ऐसे ज़ता जाना शुरू कर देती हूँ जहां पर बेल पत्र का पेर पास में लगा हो तो बस शिव जी को जल अर्पित करने के बाद अब मैं जाऊंगी बेल पत्र में जल जढाने तो शिवजी को मैंने जल अर्पित कर दिया है, मैं बोटर भर के लेकर आ जाती हूँ, थोड़ा सा पानी इसमें बचा था, तो उसे मैंने और पानी मिला लिया है, अब ये जल मैं बेल पत्र में अर्पित करूँगी जलाधारी का थोड़ा सा जल मैं लोटे में डाल कर ले जाती हूँ, और उसे घर में छीटने के साथ सा थोड़ा जल मुटके में भी डाल देती हूँ उसके बाद मैं आ गई हूँ घर के पास वारे शिवालाय में जहाँ पर हनुवान जी का मंदिर भी है और शिवलिन भी है शिव शिव जी का पूरा परिवार है तो अब हम शिव जी के पूजा करेंगे पूजा की थाली कैसे लगाती हूँ मैं सोमबार के दिन आज सोमबार का दिन है इसलिए हम लोगी विशेश पूजा करने आए हैं तो शिवजी की पूजा की थाली में मैं क्या क्या रखती हूँ ये मैं आपके साथ शेयर कर चुगी हूँ तो बस यहाँ पर आकर हम लोग फूजा करते हैं और माता जी के लिए ज sophomore का समान लाते हैं पारवती माता के लिए वो उनको टले जाते हैं तो यहाँ जो लोग आते या तो ले जाते हैं या पंदिता नी किसी वो दे लेती हैं या खुद ले जाती है भगवान की आर्थी करने के बाद यहां पर हम लोग ने फीपल के ब्रक्ष की पूजा की क्योंकि जिस समय का यह वीडियो है उस समय अधिक मास चल रहा था उसके बाद मैं आ गई अपने घर में तो बस मैंने मंदिर साफ करने के बाद भगवान को नहलाया सारी तस्वीरें पोशी भगवान की चनने लगाया फूल चड़ाये और अपने जो पाट करती हूं मैं जितने भी वो सब मैंने किये उसके बाद बस मैंने आर्थी की और शिव कुरान में पढ़ रही हूं रोज तो शिव कुरान की मैंने पूजा की क्योंकि जो ग्रंथ हम पढ़ते हैं उनकी पूजा पहले करनी चाहिए तो शिव कुरान की भी मैंने पूजा कर ली और मुझे इस समय समय मिलता है तो मैं इस समय ही पढ़ लेती हूं पूजा करनी की समय अगर मुझे समय नहीं मिलता है तो फिर मैं दो फैर मैं कभी भी पढ़ लेती हूं एक आंट में बैठकर ताकि कोई डिस्ट्रबेंस ना हो तो दोस्तों ये है मेरी श्रावन मास मैं पूजा जो मैं करती हूं उसकी पूरी डिटेल दो महिने के ब्रत जब हम करते हैं तो हमको लगता है कि कुछ तो ऐसा करना चाहिए कि हमको लगे कि हाँ हम कुछ कर रहे हैं कोई ब्रत कर रहे हैं या कोई अच्छा धार में कारे कर रहे हैं इसलिए अगर नहीं रहते हैं तो और है नहीं तो वेडियों सब्सक्राइब च聲 without Joj. Was little और उस्तों यही थी सारी पूजा जो मैं करती हूँ शराबन मास्त में अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुम भी लिएगा फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में हर हर महादेव जय माता दी